फ्रेंड्स, नमस्कार। मेरा नाम है सीमा और आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पे। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दें ताकि जो भी वीडियो अपलोड हो मेरी, उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। तो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ एक नई रेसिपी, तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। अगर मेरी ये रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगती है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट करके फीडबैक में ज़रूर बताएँ कि मेरी रेसिपी कैसी लगी।
फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ मटर का एक बहुत ही स्पेशल रेसिपी, जो यूपी का स्पेशल रेसिपी है। ये है निमोना। ये बहुत ही टेस्टी लगता है और जब मटर फ्रेश मिल रहे हों तो उसका अगर बनाते हैं तो बहुत ही टेस्टी बनता है। तो चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ हमने पूरा दो कप और एक चौथाई कप हमने मटर लिया है। दो दो कप मटर है, इसको हम पीस लेंगे, इसको हम दरदरा पीस लेंगे और जो छोट बाकी मटर है उसको हम वैसे ही डालेंगे। तो यहाँ एक मिक्सी जार में हम इसे डालकर पल्स पर इस तरीके से दरदरा हम पीस लेंगे, एकदम फाइन नहीं पीसना है। और अब हम इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज़ का आलू, इस तरीके से छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। एक मीडियम साइज़ का प्याज और दो टमाटर, और इसमें जाएगा आधा चम्मच garam masala, आधा चम्मच धनिया पाउडर, नमक स्वाद अनुसार, दो से तीन तेज़पत्ता यहाँ हमने लिया है और आधा चम्मच जीरा। आलू की जगह आप बड़ी भी डाल सकते हैं, उससे बहुत ही टेस्टी लगता है। और यहाँ हमने लिया है दो हरी मिर्च और थोड़ी सी अदरक और आठ से दस कलियाँ लहसुन की, आधा चम्मच जीरा और आठ दस काली मिर्च। तो अब हम इसका पेस्ट बना लेंगे। तो इस तरीके से हम क्या करेंगे, जो मिर्च है इसको काट लेंगे और अदरक को भी छोटे-छोटे टुकड़ों में काट कर और सभी चीज़ों को डालकर थोड़ा सा पानी डालकर इसको हम पीस लेंगे। तो इसे हम पीस लेते हैं। तो देखिए यहाँ हम इसे पीस लिए हैं और अब हम एक कढ़ाई ले लेंगे और इसमें हम तेल डालेंगे। तो इस सब्जी को हम सरसों के तेल में ही बनाएंगे क्योंकि सरसों के तेल में ही ये बहुत ही टेस्टी बनता है। तो अब हम क्या करेंगे, आलू को भून लेंगे। तो इसे हम गोल्डन होने तक अच्छे से भून लेते हैं। तो देखिए ये गोल्डन हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे। आप चाहे तो इसमें जो बड़ी होती है उड़द वाली वो भी डाल सकते हैं, बहुत लोग उसे डालकर भी बनाते हैं। अब हम उसी तेल में क्या करेंगे, जो मटर हमने ग्राइंड कर रखा है उसको डाल देंगे और उसे बहुत ही अच्छे से भूनेंगे। तो इसे हम मीडियम लो फ्लेम पे पाँच से दस मिनट तक अच्छे से हमें भूनना है, जब तक कि इसमें से तेल न छोड़ने लगे। तो देखिए इस तरीके से हम चलाते हुए भूनेंगे, इसे बिल्कुल छोड़ना नहीं है, ना तो नीचे चिपकने लगेगा। तो देखिए हमें भूनते हुए सात से आठ मिनट हो गए हैं। देखिए अब ये दरदरा हो गया है, ये बिल्कुल ये निशानी है कि ये भुन चुका है। अब हम क्या करेंगे, इसे भी एक प्लेट में निकाल देंगे। तो इसे भी निकाल लेते हैं और फिर उसी कढ़ाई में हम थोड़ा सा तेल डालेंगे।
जब
तेल गरम हो जाए तो हम इसमें डालेंगे हींग, एक चौथाई चम्मच हम इसमें हींग डाल देंगे और फिर हम इसमें डाल देंगे तेज पत्ते, जीरा। आप चाहे तो इसमें सूखा लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे प्याज। तो प्याज को डालकर हम दो से तीन मिनट तक भून लेंगे। देखिए ये भून चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे पेस्ट जो हमने अदरक, लहसुन, मिर्च और जीरे की बनाई थी, उसको हम डाल देंगे। अब हम इसमें डाल देंगे धनिया पाउडर और garam masala पाउडर। सभी चीज़ों को डालकर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक मिनट तक इसे हम भून लेंगे। इस रेसिपी को बनाते समय हमें फ्लेम का ध्यान रखना है, मीडियम लो फ्लेम पर ही बनाएँगे तो अच्छा बनेगा। अब हम इसमें डाल देंगे टमाटर और टमाटर को भी डालकर हम मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा हल्दी डाल सकते हैं। तो यहाँ मैं एक चौथाई चम्मच हल्दी डाल दे रही हूँ। और जो मटर हमने बचा कर रखे थे खड़े वाले, ऐसे हम इसमें डाल देंगे।
फिर हम।
अच्छे से मिक्स करके ढक देंगे और ढक के हम इसे दो से तीन मिनट तक कुक करेंगे। तो एक बार हमने बीच में चला दिया था इसे, तो देखिए थोड़ा सा टमाटर और ये जो मटर है थोड़ा सा हल्का कुक हो चुका है। अब हम इसमें क्या करेंगे, आलू डाल देंगे और जो मटर हमने भून कर रखा था ये भी हम इसमें डाल देंगे और एक से दो चम्मच हम इसमें पानी डाल के और फिर इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। तो देखिए इसे हम डालकर इसे भी हम साथ में एक साथ दो से तीन मिनट तक अच्छे से भूनेंगे और फ्लेम को हम लो मीडियम ही रखेंगे। तो देखिए इसे हम अच्छे से थोड़ा सा भून लेंगे। और अब हम क्या करेंगे, इसमें हम पानी डालेंगे। तो पानी आपको जितना गाढ़ा पतला रखना हो उसी हिसाब से आप इसमें पानी डाल दें। पानी अगर आप एक तरफ गर्म करके फिर डालते हैं तो ये जल्दी से पकेगा। तो देखिए इस तरीके से आप मिक्स कर लें और जितना आपको गाढ़ा पतला रखना हो उसी हिसाब से आप इसमें पानी डाल सकते हैं। तो इसे हम थोड़ा सा ढक के फिर से एक बार कुक कर लेंगे और पाँच मिनट के बाद हम फिर से इसे एक बार चला लेंगे और इसमें अब फाइनली हम इसमें नमक डाल देंगे। तो नमक स्वाद के अनुसार आप डाल सकते हैं और फिर इसे हम एक बार चला लेंगे और चलाकर फिर इसे ढक के हम पाँच मिनट तक लो फ्लेम पे कुक कर लेंगे। तो देखिए पानी डालने के बाद कुल हमने आठ से दस मिनट तक इसे अच्छे से कुक कर लिया है। ये हमारा निमोना बन के तैयार है। आप देख सकते हैं कितना अट्रैक्टिव लग रहा है। तो चलिए इसे अब हम सर्व करते हैं।
तो देखिए, आप इसे कोई भी चीज़ के साथ, रोटी के साथ या फिर चावल के साथ इसे सर्व कर सकते हैं। स्पेशली चावल के साथ ये बहुत ही टेस्टी लगता है। तो फ्रेंड्स, आप कब इसे बनाने वाले हैं, आप ज़रूर कमेंट करके बताएँ। और अगर मेरी ये रेसिपी आप लोग को अच्छी लगती है तो प्लीज़ प्लीज़ इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अब हम क्या करेंगे, इसके ऊपर से एक चम्मच देसी घी डालेंगे। घी डालने से जो इसका टेस्ट है और भी बढ़ जाता है। तो आप ज़रूर इसमें घी डाल के खाएं। अगर आपको नहीं पसंद है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। अब मैं इसे स्टीम्ड राइस के साथ सर्व करने वाली हूँ। तो आप देख सकते हैं कि जो प्लेट है चावल और निमोने का कितना अट्रैक्टिव लग रहा है। इसके साथ मैं सर्व कर रही हूँ हरी मिर्च और मूली का इंस्टेंट अचार। इसकी भी रेसिपी मैं बहुत ही जल्द अपलोड करने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स, इसे ज़रूर एक बार आप ट्राई करें।